जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बसोड़ा पूजा साल 2024 में कब पड़ेगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है। साथ ही हम आपको बताएंगे कि बसोड़ा पूजा का क्या महत्व है और इसकी पूजा विधि क्या रहेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल jadui totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, sheetala ashtami को बसोड़ा भी कहते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन बसोड़ा पूजन किया जाता है। sheetala ashtami का त्यौहार होली से ठीक आठ दिन बाद आता है। आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन माता शीतला की पूजा की जाती है। माता शीतला का पूजन करने से कई तरह के दुष्प्रभावों से भक्तों को मुक्ति मिलती है। मान्यता है कि माता शीतला का व्रत रखने से कई तरह के रोग दूर होते हैं। इसके साथ ही लोग पूरे साल चर्म रोग व चेचक जैसी बीमारियों से भी दूर रहते हैं। दोस्तों, sheetala ashtami के दिन माता शीतला को ठंडा बासी भोजन का भोग लगाते हैं, इसीलिए इसे बसोड़ा के नाम से जाना जाता है। यही बासी भोजन प्रसाद के रूप में स्वयं ग्रहण करते हैं और घर के सभी सदस्य भी इस दिन ठंडा बासी भोजन ही खाते हैं। शास्त्रों के अनुसार शीतला माता की पूजा के दिन घर में चूल्हा नहीं जलाना चाहिए। माता शीतला की पूजा से पर्यावरण को स्वच्छ व साफ रखने की प्रेरणा मिलती है। दोस्तों, sheetala ashtami के एक दिन पहले यानी सप्तमी के दिन रात को ठंडा बासी भोजन बनाकर घर की रसोई को साफ सुथरा कर लेना चाहिए। फिर अगले दिन सुबह प्रातःकाल जल्दी उठकर शीतल जल से स्नान करने के बाद किसी शीतला माता के मंदिर जाएं और पूजा की थाली में दही, पुआ, रोटी, बाजरा और सप्तमी को बने मीठे चावल, नमक पारे, मटरी आदि रखें या जो भी आपने बनाया है उसे रख लें। और दूसरी थाली में आटे से बना हुआ दीपक, रोली, वस्त्र, अक्षत, हल्दी, मौली और होली वाली बड़कुलिए की माला, सिक्के और मेहंदी आदि रखें और दोनों थालियों के साथ में ठंडे पानी का लोटा भी रख लें। अब शीतला माता की पूजा करें। माता को सभी सामग्री अर्पित करने के बाद खुद और घर के सभी सदस्यों को हल्दी का टीका लगाएं। मंदिर में पहले माता को जल चढ़ाकर रोली और हल्दी का टीका करें। आटे के दीपक को बिना जलाए ही माता को अर्पित करें।
और आपने जो भी भोग लगाया है उसे माता को अर्पित करें और अंत में वापस जल चढ़ाएं और थोड़ा जल बचाकर उसे घर के सभी सदस्यों को आंखों पर लगाने को दें। बाकी बचा हुआ जल घर के हर हिस्से में छिड़क दें। इसके बाद होलिका दहन वाली जगह पर भी जाकर पूजा करें। वहाँ थोड़ा जल और पूजन सामग्री चढ़ाएं। घर आने के बाद पानी रखने की जगह पर पूजा करें। अगर पूजन सामग्री बच जाए तो गाय या किसी ब्राह्मण को दे दें। इस तरह से आप बसोड़ा का पूजन करें। चलिए जानते हैं कि साल 2024 में बसोड़ा पूजा कब होगी। तो दोस्तों, 2 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को बसोड़ा पूजन किया जाएगा और अष्टमी तिथि की शुरुआत 1 अप्रैल 2024 की रात को नौ बजकर नौ मिनट पर हो जाएगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 2 अप्रैल 2024 की रात को आठ बजकर आठ मिनट पर होगी। और बसोड़ा पूजन के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 2 अप्रैल की सुबह छः बजकर दस मिनट से लेकर शाम छः बजकर चालीस मिनट तक रहेगा और इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि 12 घंटा 30 मिनट की रहेगी। और शीतला सप्तमी का पर्व 1 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को मनाया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।